असलाम अलेकुम अच्छा भी आज का टॉपिक हा और्गन सिस्टम जैसे के लास्स टाइम हमने एक टॉपिक पड़ा था और्गन्स तो और्गन्स के मिलने से जो आगे बनता है उसका नाम है और्गन सिस्टम मतलब के अंदर अगर देखा जाए तो डिफरेंट और्गन्स बात देखा और्गन्स सिस्टम जैसे मसाल के तो अबर रेस्पारेटी सिस्टम डिफरेंट और्गन्स से मिलकर बना हुआ है रिपरड़क्टी सिस्टम डिफरेंट और्गन्स से मिलकर बना हुआ है और सर्कुलेटरी सिस्टम भी डिफरेंट और्गन्स से मिलकर बना हुआ मगर जो respiratory system है इसका particular function है respiration process को पूरा कपूरा करना reproductive system को जो function है वो रिप्रोडक्शन को करवाना digestive system का है digestion में involved होना और circulating system जो perform करता है function उसका नाम है circulation है इसी तरह अगर organ system different मिले तो फिर जो एक जानदार बनता है हम उसको individual कहते हैं मतलब एक मकमल जानदार के अंदर various organ system जो कि animals के अंदर assemble together होते हैं then form individual individual को दूसरा नाम दिया जाता organism अब कोई भी जो complete जानदार है बला वो आप है बला वो मैं हूँ बला वो बिली है बला वो डोग है बला वो लाइन है हर जानदार के अंदर individuality होती है individuality का मतलब different characteristics होती हैं दूसरे जानदार के लाहाँ से अब इसी के सास्थ है जो भी individual होता है इसके अंदर coordination system होता है among process, functions and activities of the body जो भी जिसम के अंदर process चल रहे हैं या functions है या जो भी body के अंदर activities है उन सब के अंदर आपको coordination नज़र आती है हम अपनी example ले ले हम exercise करते हैं जब भी हम hard exercise करते हैं तो सबसे पहले हमारी heart beat और respiratory rate increase हो जाता है और इस वरे से blood supply ज्यादा होता है more होता है towards muscle cells तो आप दे सकते हैं कि muscle cells को ज्यादा blood supply करने के लिए respiratory rate मतलब respiratory system ने भी काम किया और heart beat और circulating system ने भी काम किया तो यह different organs के अंदर अगर देखा जाए तो आपको coordination नज़र आ रही है कि एक process को complete किया जाए अगर देखे जाए जो animals के अंदर coordination system है वो nervous भी और chemical coordination system है अब nervous system दो तरह का होता है एक है center nervous system और एक है PNS peripheral nervous system peripheral nervous system neuron से बना होता है और center nervous system आपको याद होना चाहिए आपने metric केंदे है पढ़ा brain और spinal cord यह दोनों जो बनाता है उसका नाम है center nervous system इसी तरह animals के अंदर दूसरा जो system है जो coordination system उसका नाम है chemical system system अब chemical system को endocrine system भी कहते है जो के gland से मिलकर बनता है जैसे पर चूटरी gland thyroid gland जैसे अडरीनल करेंगे glands वाला जो system होता है इसको हम कहा जाता है कि chemical system यह आप कहसे थे endocrine system और अगर plants के अंदर देखा जाए तो chemical coordination system होता है इसके पास कोई भी nervous system नहीं होता मत्ता है कि brain तो होता नहीं है spinal cord भी नहीं है तो इसके पास जो coordination system है उसका नाम क्या है chemical coordination system है तो यह था topic जो कि बड़ा असान और इंडिविजुल है इसी तरह सारे के सारे lectures upload हो रहे हैं अगर आपने कोई भी topic को search करना है आप topic का नाम लिख देगा और सबसे important बात आपने एज़ेटीजी पेपर में लिख रहे हैं इन्शाला आपके नमबर नहीं कटेंगे ओके बड़ा अलाहाफीस